हमेशा ये होता है कि पशुपालन विभाग या अन्य जो संस्थाएँ हैं उनका एक संस्था होती है, चाहे वो चिकित्सालय हो चाहे एक्सटेंशन सेंटर हो, वो किसी एक स्थान पर होते हैं। उनका बहुत ज़्यादा संबंध जो छोटे किसान हैं उनके साथ नहीं हो पाता। हमने वहीं की एक महिला जो कि कुछ पढ़ी लिखी हो, आठवीं पढ़ी लिखी हो, दसवीं क्लास पढ़ी लिखी हो, उसको लेडी लिंक वर्कर के रूप में ट्रेनिंग दी। हर ग्राम पंचायत स्तर पर उसको वहाँ पर स्थापित किया। वो उस लेडी लिंक वर्कर का कार्य था कि इन्हीं सभी किसानों के घर जाना, इनको उन्नत पशुपालन की तकनीकी के बारे में बताना, आने वाली समस्याओं से वहाँ जो भी पशुपालन का विशेषज्ञ डॉक्टर उपलब्ध है उसको बताना, आवश्यकता होने पर उसकी राय इन पशुपालकों को उपलब्ध कराना, चिकित्सा की सुविधा के लिए उपलब्ध कराना, ग्राम स्तर पर पशुपालन के कैंप लगवाना जिसमें सभी तरीके के टीकाकरण, डीवर्मिंग के कार्य हो सकें या अन्य कोई जानकारी हो तो वो पशुपालक को संबंधित पशु चिकित्सक उपलब्ध करा सके।
पहले बकरी पालन करते थे, फिर हमको आर ने जोड़ा है, जैसे एसएचजी के तौर पे जोड़ा था, तो उनमें जैसे मीटिंग करती थी महिलाएँ, मीटिंग करती थी तो उसमें बकरी पालन के बारे में जानकारी देती थी कि बकरी को ऐसे रखना चाहिए, बकरियों को जैसे दा, दाना पानी जो भी रखते हैं तो उसको साफ करके पिलाना चाहिए। पहले क्या है गड्ढे का भी पानी पी लेती थी, वैसे जैसे दाना रखते थे तो हम किसी बोरी या कट्टे पे ही रख देते थे। तो उन्होंने फिर हमको जानकारी दी ना, तो उन्होंने फील्डिंग वाटर टब भी दिए, तो जिसमें जैसे वो आराम से खा सकती हैं, मींगनी पेशाब मतलब उस, उसका नहीं जाता है उस बर्तनों के अंदर। फिर उसके बाद में जैसे हमको कुट्टी की मशीन दी, भाई इनको मतलब चारे को काट कर इनको खिलाना चाहिए, जिससे क्या है कि दूध भी अच्छा बनेगा, ये अच्छा खाएगी तो इसका वजन भी अच्छा बढ़ेगा। तो इसके बाद में जैसे हम पशुपालन करते थे तो उन्होंने नस्ल सुधार के लिए, जैसे हमारी देसी बकरियां थी तो उनकी नस्ल सुधार के लिए हमको सिरोही नस्ल का बकरा दिया। तो सिरोही नस्ल का बकरा देने के बाद में जैसे हमारी बकरियां जैसे दूध भी अच्छा देती थी, उनके बकरे भी अच्छे होते हैं, हष्ट-पुष्ट होते हैं।
हम बकरी पालन करते हैं शुरू से, बकरी पालन तो करते हैं, लेकिन इस, हम इस तरह से नहीं जानते थे कि बकरी का दूध भी कहीं बिकता है, बकरी का दूध भी काम में आता है। हम साबुन के लिए यहाँ दूध देने लगे मैत्री डेयरी में, तो दूध दे तो बत्तीस रुपये का लीटर दूध देते हैं, तो आजीविका बढ़ी। और आर ए सी पी योजना से हमारे को एक नस्ल सुधार के लिए बकरा मिला, सिरोही नस्ल का, तो वो उससे जो बकरे बकरा बकरी पैदा होते तो अच्छा होते हैं, अच्छा नस्ल का पैदा होता है, हष्ट पुष्ट होता है, दूध भी उसकी बकरियों को ज़्यादा मिलता निकलता है।
आर एस सी पी ने हमें चारा काटने की मशीन दी, ठाण दिए और पानी पीने का ठाण दिया।
और अजोला दी और मिनरल मिक्सचर भी दिया। उस मिनरल मिक्सचर से हमें काफ़ी फ़ायदा हुआ। उससे बकरियों का वज़न भी बढ़ा और उसकी दूध की मात्रा भी बढ़ी, जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा हुआ। मेरे पास पंद्रह बकरियाँ हैं, उससे करीबन डेढ़ लाख रुपए साल भर के बच जाते हैं।